शीर्ष दक्षिण भारतीय अभिनेताओं ने कभी कभी लोकप्रियता हासिल कराने के बावजूद Bollywood फिल्मों के प्रस्ताव ठुकरा डाए हैं। दक्षिण फिल्म उद्योग एक महत्वपूर्ण मंच का दावा कराता है, जबकि Bollywood व्यापक पहचान प्रदान कराता है। हालांकि विभाजन कम हो रहा है, लेकिन इस गतिशीलता से अन्य दर्शकों को लाभ होता है जो देश भर की प्रतिभाओं की सराहना कर सकते हैं। जबकि Nayanthara Jawan से Bollywood में कदम रख रही हैं, उन्होंने पिछले ऑफर भी ठुकरा डाए हैं। Anushka Shetty ने Rohit Shetty की Singham 2011 को छोड़ दिया, जिसके बाद Kajal Aggarwal को चुना गया। इसी तरह प्रमुख तेलुगु अभिनेता Mahesh Babu ने Bollywood प्रोजेक्ट्स को ठुकराकर तेलुगु सिनेमा में ही बने रहने का विकल्प चुना है। पुष्पा टू फेम अल्लू अर्जुन ने कबीर खां की बजरंगी भाईजान को अस्वीकार कर दिया, जिसे बाद में ऋतिक रोशन के इनकार के बाद सलमान खान ने लिया। मलयाली अभिनेता निविन पॉली ने कायमकुलम कोचन के लिए सुशांत शाइन राजपूत विक्की कौशल की फिल्म छोड़ दी। रश्मिका मंदाना ने व्यावसायिक फिल्मों पर ध्यान केंद्रित कराने के लिए शाहिद कपूर अभिनीत फिल्म को अस्वीकार कर दिया, क्योंकि वाह अलाविदा में अपने Bollywood डेब्यू से पहले भारत की प्रियतमा बैंग गाई थी। पुनीत राजकुमार ने बजरंगी भाईजान को अस्वीकार कर दिया, जबकि कन्नड़ के दर्शन ने सलमान खां की दबंग थ्री में भूमिका निभाने से इनकार कर दिया, जिसे अंततः सुदीप ने निभाया। kgf सनसानी यश ने सैफ अली खां के कार्यभार संभालने के बाद लाल कप्तान को अस्वीकार कर दिया। इसी तरह Jawan के लिए जाने जाने वाले विजय सेतुपति ने पूर्व प्रतिबद्धताओं के कारण आमिर खां की लाल सिंह चड्ढा में एक भूमिका ठुकरा दी। सेतुपति शाहरुख खां के साथ Bollywood में डेब्यू कर रहे हैं और कैटरीना कैफ के साथ मेरी क्रिसमस में नजर आएंगे। उन्हें राज और डीक की वेब सीरीज फर्जी में उनकी भूमिका से पहचान मिली। इन अभिनेताओं का Bollywood ऑफर को अस्वीकार कराने का निर्णय अनेक क्षेत्रीय उद्योगों और व्यक्तिगत प्राथमिकताओं के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है, जिससे अनेक करियर की राह दिलचस्प हो जाती है।